हाँ जी दोस्तों, आपका कंसोलिडेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो चैप्टर है उसके अंदर आपके पास में यूनिट वन जो ए एस ट्वेंटी वन है उसका लास्ट क्वेश्चन अब करने जा रहे हैं। उसके बाद आपके पास में ये जो ए एस ट्वेंटी वन है पूरे का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आईसीएआई मॉड्यूल बैच पूरे का पूरा आपके पास में इस ए एस ट्वेंटी वन के लिए ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखी होगी, वहाँ पे आप जो है प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। अगर कोई अदर चैप्टर में भी प्रॉब्लम है तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, आ जाइए जल्दी से, मैं इस इसको कंप्लीट करना चाहता हूँ। आपके पास में लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से इसे कंप्लीट करके फिर नेक्स्ट चैप्टर पे आगे बढ़ेंगे। कहते हैं कि sir on thirty first March two thousand one की बात कर रही है लोग। कहते हैं बैलेंस शीट आपको दे रखी है H limited and its subsidiary. ठीक है, तो यहाँ पे पहले से ही बता रखा है कि सर एच लिमिटेड जो है उसकी सब्सिडरी है। ठीक है, तो कहते हैं कि इनकी इन्फॉर्मेशन है आपके पास में, और देख लीजिए क्या क्या इन्फॉर्मेशन है। ठीक है, लाइबिलिटी और एसेट वगैरह में आपको गिवन है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपके पास में गिवन। और इसके बाद अगर आगे बात करें तो कहता है कि एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको कुछ गिवन है, या इन्फॉर्मेशन को कंसिडर करते हैं क्या चीज़ें हैं देख लेते हैं। कहते हैं एच लिमिटेड परचेज करते हैं 180 लाख शेयर्स एस लिमिटेड के। ठीक है सर, तो यहाँ पे परचेज कितना करा है सर, 180 लाख शेयर्स परचेज करे हैं एस लिमिटेड के। अब कब परचेज करे, कहते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च 2000 को। अच्छा, ये बैलेंस शीट की इन्फॉर्मेशन तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 की थी, I think यहाँ पे गिवन थे आपके पास में थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 की इन्फॉर्मेशन है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट ये है ये पॉइंट आपके पास में, ये थर्टी फर्स्ट मार्च लिखा है तो स्टूडेंट ये समझ लेते हैं कि सर ईयर एंडेड पे परचेज किया। ईयर एंडेड नहीं है, ईयर की स्टार्टिंग है, 2000 है आपके पास में और वो 2001 था। ठीक है, तो ये चीज़ में डिफरेंस है आपके पास में, ध्यान से पढ़िया करिए। ठीक है, कहता है कि सर आपके पास में when the balance आपके पास में गिवन है कि जनरल रिजर्व और profit and loss account of the S limited वो आपको गिवन है। कहता है कि इस डेट का जनरल रिजर्व और profit and loss account, obviously ये प्री प्रॉफिट आपको गिवन है। प्री प्रॉफिट में कहता है जनरल रिजर्व तीन लाख आपके पास में तीन हज़ार लाख रुपए, मतलब कि थ्री थाउजेंड लाख रुपीज़ आपको गिवन है। और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आपके पास में ट्वेल्व हंड्रेड लाख रुपीज़ है। भूलना नहीं है, ये प्री प्रॉफिट है क्योंकि दे, दे रखा है आपको कि थर्टी फर्स्ट मार्च के आपके पास में 2001 मतलब कि ईयर की स्टार्टिंग ओपनिंग आपको दे रखा है। ठीक है, ओपनिंग तो ऑलवेज आपके पास में प्री में ही रहेगा, सीधी सी बात है। तो ओपनिंग आपको दे रखा है, ऑब्वियसली प्री प्रॉफिट है। इसके बाद क्या चीज़ है गिवन है, कहता है कि सर आपके पास में एस लिमिटेड ने डिक्लेयर कर दिया, अच्छा सब्सिडी ने डिक्लेयर कर दिया फर्स्ट अप्रैल 2000 को। क्या डिक्लेयर कर दिया सर, डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया 20% के हिसाब से। और डिविडेंड भी किस ईयर का, कहता है ईयर एंडेड थर्टी फर्स्ट मार्च 2000 का। अच्छा जी, मतलब कि लास्ट ईयर का उन्होंने डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया है। ठीक है सर, तो ये आपके पास में प्री एक्विजिशन डिविडेंड माना जाएगा होल्डिंग कंपनी के लिए। तो कहता है होल्डिंग कंपनी एच लिमिटेड जो है वो क्रेडिट कर देती है डिविडेंड को पी एन एल में, ये गलत कर दिया सर। प्री एक्विजिशन डिविडेंड कहाँ पे जाता है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट से में, में से माइनस होता है। आपने क्या कर दिया, पी एन एल में डाल दिया, तो इसका रेक्टिफिकेशन भी करना पड़ेगा, उसके बाद कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट में माइनस करना पड़ेगा।
तो दो चीज़ें यहाँ पे हो जाएगी, क्योंकि एक तो आपने गलती कर दी उसे सुधारना पड़ेगा और जो सही एंट्री है उसे भी आपको एंटर करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद क्या कहता है, कहता है कि फर्स्ट जैन 2001 को, ठीक है, फर्स्ट जैन 2001 को यहाँ पे कहता है एस लिमिटेड ने इशू कर दिए three fully paid bonus shares for the five shares, ठीक है। तो पाँच शेयर के बदले कितने मिलेंगे सर, तीन शेयर्स मिलेंगे, ठीक है सर। ये आपने बोनस इशू कर दिया कब सर, फर्स्ट जैन 2000 को, 2001 को सॉरी। और आपके पास में कहता है कि ये जो आपने बैलेंस आपके पास में जो बोनस इशू करे हैं वो कहता है कि सर बैलेंस जो जनरल रिजर्व में अवेलेबल था एज ऑन आपके पास में, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है thirty first March two thousand one को, ठीक है। तो thirty first March two thousand one को जो बैलेंस था उसको आपने यूज़ कर लिया और उस तरीके से आपने यहाँ पे ट्रीटमेंट करी है, ठीक है। इसके बाद कहता है कि sir thirty first March two thousand one की बात कर रहे हैं और कहता है कि sir all the bills payable आपके पास में है जो एस लिमिटेड के है, ठीक है। बिल्स पेएबल कितने दिख रहे हैं आपके पास में एस लिमिटेड के, यहाँ पे अगर देखें तो बिल्स पेएबल यहाँ पे देखिए दे रखा है बिल्स पेएबल। एस लिमिटेड की बात करेंगे, एस लिमिटेड की कॉलम ये है ना सेकंड कॉलम, तो कहता है 160 लाख रुपीज़ के, तो कहता है all the bills bills payable जो एस लिमिटेड के है बैलेंस शीट में दिख रहे हैं, कहता है एक्सेप्टेड है in the favour of S limited, ठीक है। तो एच लिमिटेड के फेवर में हमने एक्सेप्ट करें। कहता है एच लिमिटेड ये कह रहा है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ फोर्टी फाइव लाख रुपीज़ लेने हैं क्योंकि बाकी का वो जो है वो एंडोर्स कर चुके हैं। अब एंडोर्स कर देते हैं तो उसका हमें कुछ करना नहीं होता। बेसिकली एच लिमिटेड अगर होल्डिंग कंपनी कह रही है कि फोर्टी फाइव लाख रुपीज़ का ही मुझे ट्रांजेक्शन देखना है तो बस उतना ही करेंगे। तो करेंगे क्या, ज़्यादा कुछ नहीं, बिल्स पेएबल में से फोर्टी फाइव माइनस कर देंगे और बिल्स रिसीवेबल में से आमने सामने यहाँ पर आपके पास में कॉन्ट्रा एंट्री को ख़त्म कर देंगे। क्या बात समझ में आ रही है? सिंपल सा पॉइंट था। इसके बाद कहता है कि आपके पास में thirty first March two thousand one की बात करें तो कहते हैं आपके पास में कि इन्वेंट्री इंक्लूड करता है goods which it had purchase for hundred lakh rupees, ठीक है सर। हंड्रेड लाख रुपीज़ में आपने जो है कुछ इन्वेंट्री परचेज कर रखी है, किसने परचेज करी, एस लिमिटेड ने परचेज करी एच लिमिटेड से, ठीक है सर। और कहता है कि आपके पास में प्रॉफिट जो है वो कितना है सर, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें है, लेकिन वो ऑन कॉस्ट है, और ऑन कॉस्ट होता है तो मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी कैसे कैलकुलेट करते हैं बेसिकली। कहते हैं कि सर मेरी एक ही ट्रिक रहती है इसमें, ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना होता। कॉस्ट परसेंटेज अगर गिवन है तो मैं कॉस्ट परसेंटेज जो भी क्वेश्चन में गिवन है वो ले लेता हूँ और डिवाइड बाय कर देता हूँ हंड्रेड प्लस कॉस्ट परसेंटेज, ठीक है, हंड्रेड प्लस कॉस्ट परसेंटेज मतलब कि पच्चीस डिवाइड बाई एक सौ पच्चीस कर देंगे आपके पास में, जिसका भी अमाउंट का जो भी अमाउंट है आपके पास में उसे ये मल्टीप्लाई कर देना, प्रॉफिट का अमाउंट आ जाएगा आपके पास में। तो ये चीज़ भी आपके पास में क्लियर है। ये तो मैंने ऑलरेडी इलस्ट्रेशन पार्ट में समझाया था, इसलिए यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है आपके पास में, ठीक है।
तो ये चीज़ आपके पास में क्लियर है। और उसके बाद क्या कहता है, बस ख़त्म हो गया। कहता है कि sir consolidated balance sheet prepare कर दीजिए और एच लिमिटेड और उनकी सब्सिडरी का। भले ही यहाँ पे देखिए एच लिमिटेड और सब्सिडरी क्लियरली बोल रखा है कि यहाँ पे होल्डिंग और सब्सिडरी का रिलेशनशिप है, लेकिन आपको ऑलवेज वर्किंग नोट में ये दिखाना पड़ता है कि कितना परसेंट होल्डिंग है और उस परसेंट से आपके पास में क्यों होल्डिंग और सब्सिडरी का रिलेशनशिप है। सीधी सी बात है, होल्डिंग परसेंटेज 50 से ज़्यादा होगा तभी तो होल्डिंग सब्सिडरी है, वो आपको वर्किंग नोट में दिखाना पड़ता है। भले ही क्वेश्चन ने कह रखा है कि एस लिमिटेड सब्सिडरी है, लेकिन फिर भी वर्किंग नोट में ये दिखाना पड़ता है कि कितने परसेंट की होल्डिंग है, ये सारी चीज़ें दिखानी पड़ती है, ठीक है। चलिए, तो कितने परसेंट की होल्डिंग है सबसे पहले तो वही दिखा देते हैं। कहता है कि 180 लाख शेयर्स परचेज करे हैं, divide by total number of कर देंगे तो परसेंटेज मिल जाएगा, सीधी सी बात है। कहता है 180 लाख शेयर्स आपने परचेज करे हैं, ठीक है, divide by total number of shares कर दूंगा, आपके पास में आंसर आ जाएगा। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं बी लिमिटेड, एस लिमिटेड के, सॉरी। कहता है कि सर ऑथोराइज शेयर्स कैपिटल है, ये हमें कभी नहीं लेना होता। ऑथोराइज का मतलब तो सर ऑथोरिटी है, इशू थोड़ी ना किया है। मेन चीज़ होती है issue and subscribe share capital, वही आपके पास में मार्केट में घूम रहे हैं तो वो लेना लेना होता है बेसिकली। तो कितने शेयर्स है बताइए। कहता है four hundred eighty, sorry four thousand eight hundred lakh rupees के शेयर्स है, डिवाइड बाई टेन कर दूंगा तो नंबर ऑफ शेयर मिल जाएंगे, तो डिवाइड बाई टेन कर देंगे फोर हंड्रेड एटी शेयर्स आ जाएंगे। तो कहता है फोर हंड्रेड एटी लाख शेयर्स, ठीक है, लाख शेयर्स आपके पास में। और जैसे ही परसेंटेज करने जाएंगे, मैं तो परसेंटेज से पहले ही कह दूंगा कि ये गलत एंट्री है। क्या कहा मैंने कि आपके पास में गलत एंट्री है। क्या कह रहे हैं सर? हाँ बिल्कुल सही कह रहा हूँ सर, आपने ही पढ़ा है कि सीधी सी बात है, जितने परचेज शेयर्स करें divide by total number of shares कर दो तो परसेंटेज आपको मिल जाता है होल्डिंग का। मैंने बिल्कुल सही पढ़ा है, कोई गलत नहीं पढ़ा है। तो सर हम वही कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि सर गलत है। क्यों गलत है समझिएगा। कहते हैं 180 लाख शेयर्स जो है वो किस डेट के है सर? ओपनिंग के है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2000। और 480 आप ले रहे हैं वो कौन सी डेट के है सर? 480 आपके पास में लाख शेयर्स ले रहे हैं वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का है। मतलब कि एक ओपनिंग है एक क्लोजिंग है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, दोनों आपके पास में सही है। आपके पास में ओपनिंग और क्लोजिंग लेना कोई गलत नहीं है, अभी तक तो वही लेते आ रहे। लेकिन सर एक चीज़ ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन में कहीं पे भी बोनस इशू किया है तो फिर दिक्कत आएगी। क्यों सर? क्योंकि आप देखिए समझिएगा, अगर बोनस इशू हुआ है ना तो ये अमाउंट कौन सा रहेगा सर? 180 लाख तो ओपनिंग है, मतलब कि इसमें बोनस का कोई ट्रीटमेंट नहीं हुआ। और ये जो 480 आपको दिख रहा है वो तो क्लोजिंग है सर, इसमें तो बोनस ऑलरेडी इंक्लूड है, बोनस ऑलरेडी इंक्लूड है। कहता है रूल क्या कहता है सर? सिंपल मैथ्स का रूल क्या कहता है सर? डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर जो भी आप यहाँ पे लेते हैं बेस या फिर आपके पास में ऊपर जो भी लेते हैं, कहते हैं बेस और उसके ऊपर जो भी अमाउंट लिए जाते हैं उसमें इक्वालिटी होनी चाहिए। अगर ये विदाउट बोनस है अगर ये विदाउट बोनस है तो उसकी कंपैरिजन विदाउट बोनस से ही होना चाहिए, ठीक है। विदाउट बोनस है आपके पास में तो उसकी कंपैरिजन विदाउट बोनस अमाउंट से ही होना चाहिए। कहता है कि सर 180 तो विदाउट बोनस शेयर्स है, लेकिन 480 में तो बोनस शेयर ऑलरेडी इंक्लूड हो चुका होगा। बोनस शेयर से कैपिटल इंक्रीज होती है सर, बिल्कुल। बोनस शेयर कब इशू करे गए? फर्स्ट जैन 2001 को। 480 कब के है सर? थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 का, मतलब कि बोनस ऑलरेडी इसमें इंक्लूडेड है सर। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा सर? सबसे पहले इसमें से बोनस हटाओ, उसके बाद परसेंटेज निकालना, क्योंकि ऊपर विदाउट बोनस अमाउंट है तो नीचे भी विदाउट बोनस अमाउंट ही चाहिए अपने को। हाँ सर, ये तो सही है एकदम, ये तो एकदम परफेक्ट है सर, सही कह रहे हो, मुझे तो सही लग रहा है एकदम से। ठीक है सर, तो एक काम करते हैं सर, बोनस अमाउंट निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे समझिए, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। कहते हैं कि पाँच शेयर्स के बदले, ठीक है, पाँच शेयर के बदले तीन शेयर बोनस मिलेंगे। कहते हैं पाँच शेयर्स के बदले तीन शेयर बोनस मिलेंगे। ठीक है सर, यहाँ पे पेज ले लेते हैं एक। क्या कहते हैं आपके पास में सर? आपके पास में कहा गया है, कहते हैं कि सर आपके पास में वर्किंग नोट नंबर वन यहाँ पे कहते हैं पाँच शेयर्स के बदले, पाँच फाइव शेयर्स के बदले, फाइव शेयर्स के बदले आपको कितने दिए जाएंगे सर? तीन शेयर्स बोनस दिए जाएंगे। तो तीन बोनस शेयर्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं और bonus shares free of shares होते हैं, ठीक है, इसमें कोई पेमेंट नहीं करना होता। ठीक है सर, तो तीन बोनस शेयर्स आपके पास में मिलेंगे। ठीक है सर, इंपॉर्टेंट बात यह है कि मुझे 480 में कितना बोनस मिला हुआ है वो जानना है। देखिए ध्यान से सुनिएगा सर, 480 लाख जो शेयर्स आप देख रहे हैं, ठीक है, ईयर एंड डेट पे 480 लाख शेयर्स में ये मतलब क्या निकलता है इस चीज़ का? इसका मतलब ये निकलता है कि इसमें बोनस ऑलरेडी इंक्लूडेड है sir, bonus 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 sir, bonus already included है, ऑलरेडी इंक्लूडेड है। क्या ये चीज़ समझ में आ रही है? Already included sir, already included है आपके पास में सर। ये चीज़ तो समझ में आ रही है। चलिए ये चीज़ आपने जो बताई सर 480 लाख शेयर्स में बोनस ऑलरेडी इंक्लूडेड है, ये चीज़ तो समझ में आ रही है सर। तो इससे क्या कहना चाहते हो? इससे आपको जो है यहाँ पे सिंपली क्या करना है, देखिए ये आपके पास में क्या है सर, ये 480 में बेसिकली बोनस इंक्लूडेड है। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब नॉर्मल जो शेयर्स है आपके पास में, ठीक है, नॉर्मल शेयर्स ये आपके पास में है और प्लस इसमें बोनस भी एडेड है।
ठीक है, नॉर्मल शेयर जो आपने इशू करे होंगे और इसमें बोनस, ये आपके पास में दोनों मिला के 480 आया। क्या ये चीज़ समझ में आ रही है सर? बिल्कुल समझ में आ रही है, एकदम लास्ट में है, ईयर एंडेड पे है, तो सीधी सी बात है बोनस इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड है। इसका मतलब जो नॉर्मल इशू शेयर्स है और बोनस, ये दोनों इसमें इंक्लूडेड है। कहता है उसमें बोनस शेयर्स कितना अमाउंट है वो निकालना है, बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से निकल जाएगा। देखिए सिंपल तरीके से मेरी बात समझना। कहते हैं कि सर 480 में बोनस शेयर्स कितना है वो मुझे निकालना है, ठीक है, सुनना, 480 लाख शेयर्स आपके पास में है, ठीक है, इसमें बोनस शेयर्स कितना इंक्लूडेड है वो मुझे निकालना है, ठीक है, बोनस शेयर्स कितना इंक्लूडेड है वो मुझे निकालना है। कहते हैं कि सर एक आपके पास में जो बोनस शेयर दिए गए वो तीन बोनस शेयर्स आपके पास में दिए गए बेसिकली, ठीक है, किस पे दिए गए सर? आपके पास में पाँच शेयर्स के बदले तीन शेयर्स दिए गए बोनस। कहता है कि सर यहाँ पे आपको आठ शेयर लेने पड़ेंगे, आठ शेयर्स। सर क्यों? एक चीज़ समझना सर, एक चीज़ समझना यहाँ पे, वही चीज़ मैं कंसेप्ट वही जो आपके पास में बता रहा हूँ कि सर यहाँ पे जो है आपको क्या लेना है सर, यहाँ पे जो कंपैरिजन कर रहे हैं आप सामने, यहाँ पे आपको लेना है sir bonus plus, bonus plus issue, मतलब कि नॉर्मल शेयर प्लस बोनस, ये चीज़ आपको लेनी है। यहाँ पे मैंने वह ली, देखिए पाँच शेयर पहले थे, तीन बोनस के आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, मतलब कि पाँच के बदले तीन मिल रहे हैं, समझिएगा पाँच शेयर्स आपके नॉर्मल शेयर है, ठीक है, वो पहले से आपके पास में होंगे, इसके बदले आपको क्या मिलेगा सर, तीन और मिलेंगे, ठीक है, तो टोटल आपके पास में कितने हो जाएंगे, आठ। वही चीज़ मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पे भी, कहते हैं कि पहले कुछ टोटल नंबर ऑफ शेयर्स होंगे, उसमें बोनस ऐड हुआ तो आपके पास में 480 लाख शेयर्स आपके पास में बने, तो ये आठ के इक्वल है सर, 480 लाख शेयर है वो आठ के इक्वल है। कहता है 480 पे मुझे ढूंढना है कि बोनस शेयर्स कितना है, मुझे आठ पे मुझे पता है कि सर तीन बोनस इसमें इंक्लूडेड है, मतलब कि सर ये आठ का मतलब क्या है सर, आठ का मतलब है पाँच नॉर्मल तीन बोनस, पाँच नॉर्मल तीन बोनस। कहता है आठ शेयर्स में तीन बोनस है तो 480 में कितना बोनस जुड़ा हुआ है वो निकालना है बस। आठ शेयर्स में तीन ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो आठ शेयर में तीन ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो मुझे निकालना है 480 में कितना इंक्लूडेड है सर, 480 लाख शेयर्स में कितना इंक्लूडेड है, क्रॉस, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है बस, और क्या ही करना है। कहता है क्रॉस मल्टीप्लाई, कहता है 480 into three divide by eight, four eighty into three divide by eight. Sir कितना बोनस इंक्लूडेड है, कहता है कि सर आपके पास में नंबर ऑफ बोनस शेयर्स मिल जाएंगे 180 शेयर्स, 180 लाख शेयर्स इंक्लूडेड है सर, इंक्लूडेड है, इंक्लूडेड है sir, included, included sir, included. क्या बात समझ में आ रही है सर? बहुत ज़्यादा सिंपल सा पॉइंट है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान से समझना।
कहते हैं कि सर आठ शेयर में तीन इंक्लूडेड है, क्योंकि पाँच नॉर्मल है, तीन बोनस है। आठ शेयर में ऑलरेडी तीन इंक्लूडेड। ऐसा आठ शेयर में मुझे क्यों लेना पड़ा, क्योंकि ये जो ऊपर मैं अमाउंट ले रहा हूँ जिसके बदले मुझे निकालना है कि इसमें बोनस कितना है, वो ऑलरेडी इंक्लूडेड अमाउंट है, इसलिए यहाँ पे भी मुझे इंक्लूडेड लेना पड़ेगा, ठीक है। उसके सामने तीन बोनस इंक्लूडेड है, तो कहता है 480 में कितना इंक्लूडेड होगा, कहता है कि 180। इसका मतलब सर मैं अब यहाँ पे निकाल सकता हूँ कि 480 में कितना बोनस है और कितना नॉर्मल शेयर है, बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्योंकि बोनस तो मिल गया सर। 480 में कहता है कि सर 180 लाख शेयर्स बोनस के हैं, 180 लाख शेयर्स क्या है सर, बोनस है। तो सर रिमेनिंग आपके पास में क्या होगा सर, रिमेनिंग 480 माइनस 180 कहता है कि सर आपके पास में क्या है सर, 300 लाख शेयर्स आपके पास में, ये लैक्स है ध्यान रखिएगा, ठीक है। 300 आपके पास में लाख शेयर्स आपके पास में क्या है सर, नॉर्मल या फिर नॉर्मल इशू कह सकते हैं, ठीक है, नॉर्मल इशू आपके पास में। तो लो जी काम हो गया अपने पास में। यहाँ पे 180 क्या है सर, विदाउट बोनस इंक्लूडेड। मुझे यहाँ पे भी विदाउट बोनस इंक्लूडेड लेना है, तो सीधी सी बात है 480 में से बोनस कितना इंक्लूडेड है सर, पता चल गया 180, 180 माइनस कर दो, 180 लैक्स माइनस कर दो सर, निकल आ जाएगा परसेंटेज एकदम परफेक्ट। कहता है 180, 480 में से 180 माइनस कर दिया तो 300, तो 180 डिवाइड बाई 300 परसेंटेज, तो 60% होल्डिंग आपके पास में आ गई। ये रियल होल्डिंग आई, ये परफेक्ट होल्डिंग आई, ये रियल होल्डिंग आपके पास में आ जाएगी। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या समझ में आया, सिंपल सा पॉइंट है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखने वाला था, ठीक है। तो इसे नोट डाउन कर लीजिएगा वीडियो को स्टॉप करके, अगर समझ में नहीं आया। हो सकता है ICAI मॉड्यूल में कुछ डिफरेंट तरीके से दे सकते हैं, मुझे पता नहीं है, सॉल्यूशन मैंने आपका देखा नहीं है, लास्ट में देख लेंगे, ठीक है, टाइम रहा तो आप खुद देखते रहिए, क्योंकि कंसेप्ट क्लियर होता है तो मुझे सॉल्यूशन देखने की ज़रूरत ही क्या है, ठीक है। अगर आपका भी कंसेप्ट क्लियर है तो आपको भी सॉल्यूशन देखने की क्या ही ज़रूरत है, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको सॉल्यूशन देखना चाहिए ताकि लास्ट आंसर तो चेक करना ही चाहिए कि क्या मैच हो रहा है या फिर नहीं, ठीक है। मैं भी करता हूँ लास्ट आंसर चेक तो आपके पास में, ठीक है, आपको पता ही है। ओके सर, तो ये सबसे पहले कंप्लीट हो गया कि होल्डिंग हमने पता लगा ली कि एच लिमिटेड की कितनी होल्डिंग है सर, 60% होल्डिंग है, ठीक है सर, ये चीज़ आपके पास में क्लियर। अब यहाँ पे स्टार्ट करते हैं sir, consolidated balance sheet start करते हैं। Sir consolidated balance sheet start करने के लिए आपने एक चीज़ बताई थी sir, consolidated balance sheet prepare करना है तो उससे पहले आपको एक चीज़ करनी पड़ती है। क्या चीज़ सर? कहते हैं कि सर आपके पास में यहाँ पे आपके पास में एक चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी होती है, सबसे पहले क्रिएट करनी होती है, वो है आपके पास में माइनॉरिटी इंटरेस्ट और कॉस्ट ऑफ कंट्रोल, ठीक है। Minority interest and cost of control जो आपको बनाना होता है सर, बिल्कुल बनाएंगे सबसे पहले वही, उसके बाद ही कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट पे जाएंगे। तो कहता है एक आपके पास में वर्किंग नोट माइनॉरिटी इंटरेस्ट के लिए एक आपके पास में कॉस्ट ऑफ कंट्रोल के लिए। ठीक है सर, तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट के लिए क्या कैसे निकलता है, सीधी सी बात है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो है वो सब्सिडरी की ओर से होता है, तो उनका होल्डिंग परसेंटेज कितना बच गया, कहता है कि सर सिक्सटी परसेंट आपने होल्डिंग ले गया, तो माइनॉरिटी मतलब कि सब्सिडी के पास कितना बचा सर, फोर्टी परसेंट। कहता है फोर्टी परसेंट ऑफ आपको करना है, फोर्टी परसेंट ऑफ कहता है शेयर कैपिटल, आपके पास में प्री प्रॉफिट, ठीक है, प्री प्रॉफिट और आपके पास में पोस्ट प्रॉफिट, ये तीन चीज़ को आपको ले लेना है, इसका टोटल करना है, इसका टोटल का फोर्टी परसेंट कर दोगे माइनॉरिटी इंटरेस्ट निकल के आ जाएगा। ठीक है सर, ये चीज़ आपके पास में आ जाएगी माइनॉरिटी इंटरेस्ट का अमाउंट। इसके बाद आपके पास में आ जाता है sir C O C, cost of control. Cost of control, cost of control कैसे निकलेगा, कॉस्ट ऑफ कंट्रोल कैसे निकलेगा, सिंपल से बात है। देखिए कहता है कि कॉस्ट ऑफ कंट्रोल जो है होल्डिंग की ओर से होता है, मतलब कि इनका होल्डिंग परसेंटेज क्या है सर, सिक्सटी परसेंट। होल्डिंग का परसेंटेज क्या है, सिक्सटी परसेंट। कहता है sixty percent of share capital लेना है, लेकिन ध्यान रहे सर ये सिर्फ और सिर्फ प्री प्रॉफिट को ही इंक्लूड करता है, पोस्ट प्रॉफिट ये नहीं लेता। माइनॉरिटी इंटरेस्ट सब लेता है, यहाँ पे आपके पास में पोस्ट प्रॉफिट नहीं आएगा। तो यहाँ पे सिंपली लॉजिक क्या रहता है कि सर पोस्ट प्रॉफिट यहाँ पे नहीं आता सिक्सटी परसेंट पार्ट, ठीक है, फोर्टी परसेंट पार्ट तो माइनॉरिटी ने ले लिया पोस्ट का, सिक्सटी परसेंट कहीं पे भी नहीं आया तो वो चला जाता है सर आपके पास में कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट के रिजर्व एंड सरप्लस में। ठीक है, मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया था इलस्ट्रेशन पार्ट में, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे ज़्यादा डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है आपके पास। ठीक है, तो ये चीज़ आपके पास में क्लियर हो जाती है। तो यहाँ पे दोनों की कैलकुलेशन कर लेंगे, काम ख़त्म हो जाएगा सर। ठीक है, चलिए, तो ये आपके पास में हो जाएगा कॉस्ट ऑफ कंट्रोल का और माइनॉरिटी इंटरेस्ट का कैलकुलेशन। उससे पहले आपको प्री प्रॉफिट पोस्ट प्रॉफिट जानना पड़ेगा, तभी तो वैल्यू पुट कर पाएंगे, सीधी सी बात है। तो आइए उसके बारे में यहाँ पे क्या करते हैं सर, कैलकुलेशन आपके पास में कर लेते हैं। ठीक है, जल्दी से कैलकुलेशन आपके पास में कर लेंगे। चलिए, तो क्या कहता है सर आपके पास में एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट बना ले, वर्किंग नोट बिल्कुल बना लेते हैं। चलिए, ये तीन काम खत्म होते ही, पहला सर माइनॉरिटी इंटरेस्ट, ठीक है, दूसरा कॉस्ट ऑफ कंट्रोल और तीसरा एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट। ये तीन काम खत्म होते ही कंसोलिडेशन भी खत्म हो जाएगा, मतलब कि कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट तुरंत बन जाएगी, उसके बाद कुछ बचता ही नहीं बेसिकली आपके पास में। तो थर्ड पॉइंट आपके पास में analysis of profit. Analysis of profit कभी-कभी नहीं बनाना पड़ता जब छोटी मोटी चीज़ें होती है। यहाँ पे नंबर ऑफ आपके पास में एडिशनल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है तो मुझे लग रहा है कि एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट बना लेना चाहिए। तो कहता है एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट। और ये किसके एनालिसिस की बात कर रहे हैं सर? सब्सिडरी के प्रॉफिट की, ठीक है। ऑलवेज ध्यान रखिए यहाँ पे ये चीज़ तो ऑलरेडी आपके पास में इलस्ट्रेशन पार्ट में सारी चीज़ें कवर हो चुकी है, तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ बदले आपको बताने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ आपके पास में क्लियर है। तो आइए धीरे धीरे करके स्टार्ट कर देते हैं सर, फॉर्मेट तैयार कर देते हैं पर्टिकुलर, प्री और पोस्ट प्रॉफिट, ठीक है। पर्टिकुलर, प्री प्रॉफिट और पोस्ट प्रॉफिट, तो कहता है प्री और पोस्ट आपके पास में प्रॉफिट, प्रॉफिट यहाँ पे लिख देता हूँ, तो प्री प्रॉफिट और पोस्ट प्रॉफिट आपके पास में हो जाएगा, ठीक है सर। यहाँ पे थोड़ी सी कलम बना लेते हैं यहाँ पे, ओके, लाइन ड्रॉ कर दिया हमने, इतनी सफिशिएंट होगी, ठीक है सर। ये चीज़ भी आपके पास में कवर। चलिए तो जल्दी से इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो देखिए जो गिवन होता है वही चीज़ लिख लेते हैं। क्या चीज़ सर आपके पास में? सबसे पहले मुझे याद है सर प्री प्रॉफिट आपको ऑलरेडी गिवन था क्वेश्चन में, फर्स्ट आपके पास में जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वो गिवन ही है, तो सबसे पहले तो वहीं से स्टार्ट करते हैं सर। कहता है कि profit and loss account and general reserve given है, तो पी एन एल एंड आपके पास में जनरल रिजर्व आपके पास में गिवन है, प्री आपको गिवन है, पोस्ट का भी निकाल लेंगे। कहते हैं प्री कितना कितना गिवन है जो डायरेक्टली गिवन है, कहता है कि sir general reserve three thousand lakh rupees है, तो यहाँ पे थ्री थाउजेंड लैक्स, ठीक है, और ये इन रुपीज़ है सारी की सारी चीज़ें, ठीक है सर, ये इन रुपीज़ है, ओके सर, ये चीज़ आपके पास में क्लियर है। इसके बाद पी एन एल का क्या था, कहता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्वेल्व हंड्रेड लाख है, ट्वेल्व हंड्रेड लैक्स रुपीज़, ठीक है। पोस्ट की बात करें तो वो तो बैलेंस शीट से पता चल ही जाएगा। बैलेंस शीट में बताइए जनरल रिजर्व पी एन एल कितना है, कहता है ईयर एंडेड पे, ईयर एंडेड पे ध्यान रहे सर, ईयर एंडेड पे ये दोनों बैलेंस है। तो सबसे पहले क्या है sir, profit and loss account का ईयर एंडेड कितना है सोलह सौ बीस। कहता है आपके पास में बारह सौ लाख रुपए प्रॉफिट था ईयर की स्टार्टिंग में, ईयर एंडेड पे सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी दिख रहा है, मतलब कि डिफरेंस कितना हुआ सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी दिख रहा है, मतलब कि बढ़ गया प्रॉफिट। कितने से बढ़ा, बढ़ा तो ऐड करेंगे सर फोर ट्वेंटी लाख, four hundred twenty lakh add कर देंगे, ये पोस्ट पीरियड का। क्या बात समझ में आ रहा है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी लाख ऐड करेंगे क्योंकि प्रॉफिट आपका बढ़ा है, ट्वेल्व हंड्रेड था सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी हो गया, तो प्रॉफिट आपका ऑब्वियसली बढ़ा है तो ऐड कर दिया। जनरल रिजर्व में भी सेम वे, कहता है थ्री थाउजेंड ओपनिंग में था, क्लोजिंग में कितना हो गया थर्टीन हंड्रेड एटी, मतलब कि कम हुआ है, कम हुआ है तो माइनस करेंगे, जो डिफरेंस है वो माइनस करना पड़ेगा। कहते हैं थ्री थाउजेंड प्रॉफिट हुआ अपना जनरल रिजर्व हुआ करता था, ईयर एंडेड पे देखा तो कम हो गया आपके पास में, कितना कम हुआ सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी, सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी हो गया लैख आपके पास में। ये माइनस करेंगे क्यों सर, कम हो गया बेसिकली। और अल्टीमेटली अगर आपको ये ज़्यादा कुछ समझ नहीं आता तो इतना याद रखिए कि दोनों का टोटल जो है क्लोजिंग के इक्वल होना चाहिए। जैसे कि twelve hundred plus four eighty, twelve hundred plus four twenty, तो ये सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी आएगा। Three hundred plus minus sixteen hundred twenty, तो आपके पास में कितना आएगा, थर्टीन हंड्रेड एटी। ठीक है, तो क्लोजिंग के इक्वल आना ज़रूरी है आपके पास में। ठीक है सर, इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता था, ये फर्स्ट पॉइंट का चलो ट्रीटमेंट खत्म हो गया। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट का ट्रीटमेंट खत्म हो गया। सेकंड पॉइंट क्या कहता है सर, डिविडेंड आपके पास में ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड डिक्लेयर किया, और वो भी प्री आपके पास में एक्विजिशन डिविडेंड है। एच लिमिटेड ने गलती से पी एन एल में डाल दिया, अब ये भी गलती कर दिया आपने, कोई दिक्कत नहीं एच लिमिटेड का तो चलो देख लेंगे। सबसे पहले डिविडेंड की ट्रीटमेंट तो करते हैं। डिविडेंड डिक्लेयर किया है सर, और डिविडेंड जो है पिछले साल का है और इस साल आपने पे करा है, तो यहाँ पे भी आपने गलती एक करी होगी क्या सर, करंट ईयर का आपने पोस्ट पीरियड का जो है अमाउंट यूज़ कर लिया होगा, प्रीवियस ईयर का डिविडेंड है, आज पे कर रहे हो, आज पे कर रहे हो मतलब कि आज का प्रॉफिट यूज़ करेंगे, प्रीवियस ईयर का नहीं। ठीक है, आज का प्रॉफिट यूज़ करेंगे, सीधी सी बात है पोस्ट प्रॉफिट कम हुआ होगा तो वापस उसे रेक्टिफाई करना पड़ेगा। पोस्ट प्रॉफिट में उतना अमाउंट डिविडेंड का अमाउंट ऐड करेंगे और प्री में से माइनस करेंगे, जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन देखा था। तो सर आपके पास में डिविडेंड, ठीक है, डिविडेंड आपके पास में जिसका अमाउंट कितना है सर, कहता है डिविडेंड का अमाउंट यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं कितना डिविडेंड होगा। तो सीधी सी बात है, आप बताइए कितना आपके पास में फेस वैल्यू है। ध्यान रखना दोस्तों, ध्यान रखना यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से। कहते हैं कि सर आपके पास में फेस वैल्यू कितनी है sir, four four thousand eight hundred. ठीक है, इसका ट्वेंटी परसेंट लेंगे आप, सीधी सी बात है इसका ट्वेंटी परसेंट लेंगे क्योंकि डिविडेंड ऑलवेज फेस वैल्यू पे होता है। फेस वैल्यू कितनी है, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। लेकिन सर ध्यान से, क्यों ध्यान से सर, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड नहीं आएगा, क्यों, ध्यान से। कहते हैं कि सर आपके पास में देखे तो कहता है कि सर डिविडेंड तो आप पे कर रहे हैं, चलिए ठीक है, लेकिन डिविडेंड कब का पे हो रहा है सर, पिछले साल का, थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड का। मुझे बताइए सर फोर हंड्रेड एटी जो आप लेके आए, ठीक है, शेयर्स या फिर फोर थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के कैपिटल, ठीक है, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड की कैपिटल, क्या उसमें इस साल जो बोनस इशू करा हमने, नेक्स्ट पॉइंट में बोनस इशू है, क्या उसमें इंक्लूडेड होगा? ऑब्वियसली यस सर, स्टार्टिंग में ही आपने पढ़ा है। मुझे बताना सर, ये तो इस साल आपने बोनस इशू किया, आंसर इज यस, इस साल ही किया, डेट भी बता देते हैं सर फर्स्ट जन टू थाउजेंड वन, इस साल ही किया है। अब ध्यान से सर, पिछले साल के लिए बोनस इशू डिविडेंड आप पे कर रहे हैं, पिछले साल के लिए डिविडेंड पे कर रहे हैं, पिछले साल क्या बोनस हुआ करता था? आंसर इज नो. तो क्या उस पर डिविडेंड पे होगा? आंसर इज नो, उस पर डिविडेंड पे नहीं होता। तो सर मुझे यहाँ पे क्या अमाउंट चाहिए सर, विदाउट बोनस अमाउंट चाहिए, without bonus sir, without bonus amount चाहिए।
तो सिंपल है ना सर, ऑलरेडी कैलकुलेशन कर चुके हैं आपके पास में। बताइए सर, विदाउट आपके पास में नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं सर, विदाउट बोनस आपके पास में नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, 300। एक शेयर की प्राइस कितनी है सर आपके पास में, एक शेयर की प्राइस दस रुपये, तो थ्री हंड्रेड इंटू टेन कर दो आपके पास में, without bonus amount capital amount आ जाएगा सर, ठीक है। Without bonus three thousand lakh rupees, simple सी बात है सर। तो यहाँ पे थ्री थाउजेंड पे कैलकुलेशन करना होगा डिविडेंड का अमाउंट। डिविडेंड उस पे मिलेगा, बोनस पे थोड़ी ना मिलेगा, क्योंकि डिविडेंड पिछले साल का डिक्लेयर हो रहा है, इस साल का नहीं आपके पास में, ठीक है। इंटरिम डिविडेंड थोड़ी ना है। तो यहाँ पे कहते हैं थ्री थाउजेंड पे डिविडेंड मिलेगा ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से, ठीक है सर। ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से थ्री थाउजेंड पे आप डिविडेंड पे कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए पिछले साल का है, इस साल आप पे कर रहे हैं, सीधी सी बात है इस साल का प्रॉफिट यूज़ कर लिया होगा, लेकिन करना तो पिछले साल का चाहिए था। प्रैक्टिकली देखा जाए तो पिछले साल का प्रॉफिट यूज़ करना चाहिए था, पिछले साल का आपका पास में डिविडेंड है तो यस सर, लेकिन इस साल का कर दिया होगा, बिल्कुल सर। तो यहाँ पे रेक्टिफाई करना पड़ेगा, तो इस साल का माइनस हो गया होगा ना प्रॉफिट, सीधी सी बात है डिविडेंड बांट दिया तो माइनस हो गया, मुझे एड बैक करना है यहाँ पे। कितना आंसर आ रहा है, three thousand into twenty percent, six hundred मैं एड बैक कर दूंगा यहाँ पे सर। एड बैक आपके पास में six hundred lakh, six hundred lakhs rupees add back कर दूंगा sir. Okay sir, three six hundred lakh rupees आप जो है क्या कर देंगे सर, एड बैक कर देंगे और यहाँ से लेस कर देंगे प्री में से, प्री प्रॉफिट को कम कर देंगे क्योंकि सही एंट्री ये है आपके पास में सर। ये चीज़ क्लियर है एकदम से, एकदम से ये चीज़ आपके पास में क्लियर है, ठीक है सर। तो बोनस का काम भी ख़त्म, अब सॉरी डिविडेंड का काम भी ख़त्म आपके पास में। अब बोनस पे आते हैं। अच्छा, डिविडेंड में एक चीज़ ध्यान रखना कि जो आपके पास में एच लिमिटेड है वो पी एन एल में ले गए भाई साहब, ठीक है, तो वो गलत करा है, उसको रेक्टिफाई बाद में कर देंगे। कहते हैं कि अब next point bonus issue. Bonus issue से क्या होता है सर, कैपिटल आपके पास में इंक्रीज हो जाती है, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। बताइए सर बोनस इशू किस तरीके से कर रहे हैं। कहते हैं कि आपके पास में बोनस इशू किया जा रहा है फर्स्ट जैन 2001 को, तीन शेयर्स दिए जाएंगे बोनस पाँच शेयर्स के बदले, और वो भी आपके पास में कहता है जनरल रिजर्व यूज़ करा है। अब देखिए बोनस इशू से कोई रेलिवेंट नहीं है, लेकिन बोनस इशू के लिए जो आप ये फंड यूज़ करते हैं इसके लिए एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट में इसकी एंट्री आती है, ठीक है। जो फंड यूज़ करते हैं वो थोड़ी सी यहाँ पे एंट्री करनी पड़ती है। कहते हैं बोनस इशू कब का कर रहे हो सर, इस साल का, डेट लिखे हुए है सर, डेट लिखी हुई है फर्स्ट जैन 2001 इस साल का। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा जनरल रिजर्व में से बोनस इशू कर रहे हो, बिल्कुल सर यहाँ पे लिखा है जनरल रिजर्व में से कर रहे हैं। अच्छा सर जनरल रिजर्व कौन से टाइम का यूज़ कर रहे हो, कहता है कि सर 2000 का, थर्टी फर्स्ट मार्च 2000 का।
और रूल क्या कहता है सर? रूल आपके पास में कहता है कि अगर सर बोनस इशू हुआ है, अगर बोनस इशू आपके पास में हुआ है, ठीक है, बोनस इशू अगर आपके पास में हुआ है तो रूल आपके पास में क्या कहता है? रूल बड़ा ही सिंपल है, कहता है कि सर अगर बोनस इशू हुआ है और एंट्री हो गई है आपके पास में, तो सिंपली एक इसका यहाँ पे सिंपल सा पॉइंट होता है कि अगर ऑलरेडी एंट्री हो चुकी है, ऑब्वियसली एंट्री हो चुकी है, फर्स्ट जैन 2001 को आपने बोनस इशू किया है, एंट्री कर दी होगी आपने, कहता है ऑलरेडी एंट्री हो चुकी है तो आपको सिंपली एक ट्रीटमेंट करनी है, ट्रीटमेंट फिक्स है आपके पास में। कहता है पोस्ट में से आपके पास में जो है, जो पोस्ट पीरियड है उसमें आपको एड बैक करना है और प्री पीरियड में से लेस करना है। पोस्ट में आपको एड बैक करना है, प्री पीरियड में से लेस करना है बेसिकली। क्या बात समझ में आ रही है? पोस्ट में एड बैक करो, प्री पीरियड में से लेस करो, इसकी फिक्स एंट्री है। अगर आपने ऑलरेडी एंट्री कर दी है तो कहता है कि आपके पास में इस तरीके की ट्रीटमेंट रहेगी। तो कहता है बोनस आपके पास में, और बोनस कितना दिया जा रहा है, बोनस के लिए तो ऑलरेडी कैलकुलेशन करे थे ना हम, बोनस के लिए कैलकुलेशन ये रहा, बोनस शेयर्स के लिए कैलकुलेशन ऑलरेडी कर चुके हैं। 180 लाख शेयर्स है, तो इसका अमाउंट निकालना हो तो कितना अमाउंट आएगा, सीधी सी बात है आपके पास में दस रुपये का एक शेयर है, ठीक है, तो 180 लाख शेयर्स है, इंटू टेन करेंगे एटीन हंड्रेड रुपीज़ लैक्स आपके पास में आ जाएगा, तो एटीन हंड्रेड लाख रुपीज़ आपके पास में, ठीक है सर। तो ये आपके पास में आ जाएगा सर एटीन हंड्रेड लैक्स, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा सर ट्रीटमेंट क्या करनी है सर, पोस्ट में एड बैक कर देना है एटीन हंड्रेड लैक्स और प्री में से माइनस कर देना है, ये आपके पास में ट्रीटमेंट आपके पास में सेम रहेगी। लीजिए जी, तो ये चीज़ आपके पास में कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। निकाल लीजिए इसका टोटल कितना आ रहा है, ट्वेल्व हंड्रेड आपके पास में plus three thousand minus six hundred और माइनस एटीन हंड्रेड, तो इस तरफ का टोटल आपके पास में आएगा eighteen hundred lakh rupees, eighteen hundred lakh rupees, जो कि आपका क्या है सर, प्री प्रॉफिट है। और पोस्ट प्रॉफिट में लिख दीजिए फोर ट्वेंटी आपके पास में minus sixteen hundred twenty plus six hundred और प्लस एटीन हंड्रेड आपके पास में, तो ट्वेल्व हंड्रेड लाख रुपीज़ आपके पास में post profit, twelve hundred lakh rupees आपके पास में पोस्ट प्रॉफिट। काम खत्म हो गया सर जी, सारी चीज़ें हो चुकी है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपके पास में ये चीज़ भी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। आपके पास में क्या चाहिए था सर, माइनॉरिटी इंटरेस्ट कैलकुलेट करना था, बताइए इसकी शेयर कैपिटल कितनी है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट के लिए शेयर कैपिटल कितनी है। सिंपल सी बात है, शेयर कैपिटल प्री प्रॉफिट और पोस्ट प्रॉफिट, प्री प्रॉफिट और पोस्ट प्रॉफिट तो निकाल चुके हैं सर एटीन हंड्रेड और ट्वेल्व हंड्रेड, तो कहते हैं ये आपके पास में है एटीन हंड्रेड लाख, ठीक है सर, ये इन रुपीज़ है सारी की सारी चीज़ें। और पोस्ट प्रॉफिट ट्वेल्व हंड्रेड लाख है। शेयर कैपिटल बता दो, बस काम खत्म हो जाएगा। इंटू मैं फोर्टी परसेंट कर दूंगा, ठीक है, इंटू फोर्टी परसेंट कर दूंगा और काम खत्म। तो आपके पास में बस माइनॉरिटी इंटरेस्ट में क्या लिखना है, शेयर कैपिटल आपके पास में लिखना है, ठीक है। तो बता दीजिए शेयर कैपिटल। यहाँ पे बिफोर आफ्टर ऐसा कुछ नहीं होता, जो बैलेंस शीट में at the end of the year दिखती है वही लेनी होती है, ठीक है। वो तो आपके पास में जब एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट करते हैं वहाँ पे बिफोर आफ्टर वगैरह देखना पड़ता है, जब आप परसेंटेज निकालते हैं वहाँ पे बिफोर आफ्टर देखना पड़ता है। यहाँ पे तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट में तो डायरेक्ट शेयर कैपिटल लिखनी है जो बैलेंस शीट में दिख रही है, ठीक है। Four hundred eighty, sorry four thousand eight hundred, four thousand eight hundred आपके पास में लैक्स, ठीक है। टोटल लगा लो इन सबका और इनका फोर्टी परसेंट कर दो, four thousand eight hundred plus eighteen hundred plus twelve hundred into आपके पास में फोर्टी परसेंटेज। कहता है कि आपके पास में कितना आ रहा है इसका टोटल, यहाँ पे मैं इस तरीके से लिख देता हूँ कि ये जो आपका आंसर आ रहा है three thousand one hundred twenty lakh rupees आपके पास में आ रहा है। क्या बात क्लियर है आपके पास में? ठीक है सर। कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी इसी तरीके से निकाल लीजिए। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में कहता है कि सर ये तो आपके पास में फिक्स है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड लाख, ठीक है, रुपीज़ इन लैक्स आपके पास में, ठीक है। कहता है प्री प्रॉफिट कितना है, प्री प्रॉफिट तो अभी निकाला sir, sir pre profit eighteen hundred है, ठीक है, एटीन हंड्रेड आपके पास में। इन दोनों का टोटल करके आपको क्या करना है सर, सिक्सटी परसेंट कर देना, आपके पास में आंसर आ जाएगा, ठीक है sir. Four thousand eight hundred plus eighteen hundred into sixty percentage आपके पास में, तो आंसर आ जाएगा क्या सर आपके पास में कॉस्ट ऑफ कंट्रोल का। बेसिकली जो अगर प्लस में आया तो सिंपली बात है कि आपके पास में क्या आएगा सर, प्लस में आया तो गुडविल है और माइनस में आया तो आपके पास में कैपिटल रिजर्व है। अच्छा, यहाँ पे कॉस्ट ऑफ कंट्रोल में से कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट में से माइनस करना था, ये तो भूल ही गए हम। फॉर्मेट आपके पास में सेम है, ठीक है। कहता है कि कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट में से ये चीज़ माइनस करनी है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट तो लिख दो सही, ठीक है। Cost of investment, cost of investment, cost of investment में से ये चीज़ माइनस करनी होती है बेसिकली, ठीक है। ये चीज़ आप उसमें से माइनस करेंगे बेसिकली, तो ये चीज़ आपके पास में माइनस हो जाती है और यहाँ पे जो आंसर आता है वो गुडविल और कैपिटल रिजर्व आता है। तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट मुझे बता दीजिए, काम खत्म हो जाएगा। कहते हैं कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना है, क्वेश्चन में गिवन होगा आपके पास में। बैलेंस शीट में सबसे पहले तो मैं नीचे यहाँ पे लाइबिलिटी साइड वगैरह में देख लेता हूँ, इन्वेस्टमेंट सॉरी इन्वेस्टमेंट में अगर कुछ दिख रहा है तो काम हो जाएगा। कहता है कि आपके पास में इन्वेस्टमेंट देखिए यहाँ पे कहता है three thousand rupees, always balance sheet में दिखा रखा होता है होल्डिंग कंपनी ने। कहता है कि कितने में परचेज़ किया, तो कहते हैं थ्री थाउजेंड आपके पास में लाख रुपीज़ परचेज करे थे, तो थ्री थाउजेंड लाख लिख दो।
काम खत्म हो गया सर, ठीक है। तो जो भी आंसर आएगा, एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना सर, डिविडेंड डिक्लेयर किया था, जो होल्डिंग कंपनी ने उसकी गलत एंट्री करी थी। क्या एंट्री करी थी? कहते हैं कि सर प्री एक्विजिशन डिविडेंड था, इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट में से माइनस करना था, लेकिन इन लोगों ने क्या किया सर, पीएनएल में भेज दिया, गलती करी, सुधारना पड़ेगा। कहते हैं थ्री थाउजेंड में आपने परचेज करा, थ्री थाउजेंड लैक्स, इसमें से डिविडेंड अमाउंट माइनस करना था सर। डिविडेंड कितना मिलने वाला है? कहते हैं डिविडेंड टोटल बांटा कितना, टोटल डिविडेंड जो है सिक्स हंड्रेड लाख का बांटा था, ठीक है, लेकिन होल्डिंग को कितना मिलेगा, सिक्सटी परसेंट, तो six hundred into sixty percentage आपके पास में थ्री सिक्सटी, ये थ्री सिक्सटी माइनस करना है, तब आपको रियल कॉस्ट मिलेगी, तब आपको रियल कॉस्ट मिलेगी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट सर, ठीक है सर। तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट अब लिखना है सर, ठीक है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट अब लिखना है यहाँ पे आपके पास में। तो बताइए कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना आ रहा है, कहते हैं three thousand minus three sixty, आपके पास में टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फोर्टी। अब निकाल लीजिए सर गुडविल है या फिर कैपिटल रिजर्व, तो इसमें से ये दो चीज़ माइनस कर दीजिए, two thousand six hundred forty minus four thousand eight hundred minus eighteen hundred, तो आपके पास में जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है वो देख लीजिए। सॉरी, इसका सिक्सटी परसेंट करना भूलना मत, हाँ, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड और एटीन हंड्रेड आपके पास में उसका सिक्सटी परसेंट अमाउंट लेना है बेसिकली, तो ये थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटी आएगा और ये चीज़ आपको माइनस करनी है, तो two thousand six hundred forty minus three thousand nine hundred sixty, तो आपके पास में थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी लाख आपके पास में रुपीज़ आ जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं देखूँ सर तो माइनस में आ रहा है मेरा आंसर, माइनस में आ रहा है बेसिकली, अगर आप कैलकुलेशन किए हो तो आपको पता है माइनस में आ रहा है। इसका मतलब क्या है सर, ये कैपिटल रिजर्व है। अगर गुडविल आता, अगर आपके पास में गुडविल आता तो वो असेट में जाता, capital reserve reserve and surplus में जाएगा। सारी चीज़ें हो चुकी है, अब यहाँ पे सिंपली कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आपको क्या करना है सर, सॉल्यूशन में देखना है और ज़्यादा कुछ नहीं, सिंपल सी बात है, और कुछ यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं। देखिए मैं बता देता हूँ, सॉल्यूशन आपको यहाँ पे प्रिपेयर हो चुका होगा, ठीक है। आइए इसका सॉल्यूशन मैं सबसे पहले इतनी एंट्री करवा देता हूँ, उसके बाद बाकी की बातें करेंगे। Question number ten, practical question number ten, consolidated financial statement आपके पास में कहाँ है ये, नाइन टेन कहाँ गया, ये रहा। जल्दी से यहाँ पे मैं मार्क करवा देता हूँ चीज़ों को, तो आपके पास में चीज़ें क्लियर हो जाएगी। आइए सबसे पहले तो सर माइनॉरिटी इंटरेस्ट का काम खत्म कर देते हैं। माइनॉरिटी इंटरेस्ट तो सीधी सी बात है सेपरेट हेडिंग के अंदर आता है। माइनॉरिटी इंटरेस्ट कहाँ जाएगा सर, सीधी सी बात है इक्विटी एंड लाइबिलिटी में सेकंड नंबर की कॉलम, सेकंड नंबर का हेडिंग माइनॉरिटी इंटरेस्ट के लिए होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे माइनॉरिटी इंटरेस्ट Three thousand one hundred twenty, काम खत्म। इसके बाद क्या था सर, कॉस्ट ऑफ कंट्रोल, जिसमें हमने निकाला सर कैपिटल रिजर्व है कितना sir, one thousand three hundred twenty. Capital reserve minus में ही होता है, तो यहाँ पे माइनस शो करने की ज़रूरत नहीं होती है, तो मैं आपको बता रहा था। बेसिकली आप मॉड्यूल में जब वर्किंग नोट देखेंगे तो ये माइनस शो करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि कैपिटल रिजर्व का मतलब ही होता है कि माइनस में आ रहा है, ठीक है, तो इसको शो करने की ज़रूरत नहीं होती आपके पास में, ठीक है सर। तो वो कहाँ पे जाता है सर, रिजर्व एंड सरप्लस में जाता है। तो रिजर्व एंड सरप्लस के लिए इन लोगों ने वर्किंग नोट बना रखी है, मैं अभी रिजर्व एंड सरप्लस का पूरा का पूरा कैलकुलेशन सिखा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। ये चीज़ भी आपके पास में क्लियर, ओके। इसके बाद आपके पास में सर प्री प्रॉफिट और पोस्ट प्रॉफिट आपके पास में था, ठीक है, ये इस पर रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आगे करते हैं कैलकुलेशन अपना, ठीक है। सॉल्यूशन में मैं आपको एक एक करके मार्किंग करवाते चलता हूँ और काम खत्म करेंगे, ठीक है सर। सबसे पहले रिजर्व एंड सरप्लस में सेकंड नंबर की इन लोगों ने जो कॉलम बनाई है वहाँ पे ये अमाउंट दिखा दो। सबसे पहले कैपिटल रिजर्व देखिए यहाँ पे शो हो रहा होगा वन थाउजेंड थ्री ट्वेंटी, ठीक है, ये चीज़ क्लियर, ओके सर, ये चीज़ क्लियर है। अब यहाँ पे आ जाइए, मैं आपको जो है side by side question solve करके आपके पास में क्रिएट करवा देता हूँ। तो यहाँ पे आ जाइए, क्वेश्चन यहाँ पे शो करता हूँ और सॉल्यूशन यहाँ पे एक एक करके हम इसका सॉल्यूशन लेके आएंगे। तो कहते हैं कि sir question number ten, share capital सबसे पहले हम लिखेंगे सर, ठीक है। शेयर कैपिटल बताइए सर, शेयर कैपिटल ऑलवेज किसकी लिखी जाती है, होल्डिंग की, केवल और केवल, सब्सिडी की नहीं लिखी जाती, ठीक है सर। तो शेयर कैपिटल आपके पास में कितना है सर, होल्डिंग का, होल्डिंग का सर, होल्डिंग का ट्वेल्व थाउजेंड, तो ये ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है सर, ये चीज़ भी क्लियर। रिजर्व एंड सरप्लस में देखना सर, होल्डिंग का तो आएगा ही आएगा, प्लस सब्सिडरी में आपके पास में देखना पड़ेगा सर। सब्सिडी में क्या देखना पड़ेगा, कहते हैं कि सर रिजर्व एंड सरप्लस से आया है वो लेना पड़ेगा, ठीक है, वो चीज़ आपको लेनी पड़ती है आपके पास में बेसिकली। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे कैलकुलेशन करके देख लेते हैं। सबसे पहले डिटेल चीज़ें देख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे भले ही मार्क कर दिया हमने, सबसे पहले डिटेल चीज़ें देख लेते हैं कि रिजर्व एंड सरप्लस में नोट नंबर टू में क्या क्या डिटेल दे रखी है। यहाँ पे आपके पास में नोट नंबर टू, इसका कैलकुलेशन यहाँ पे यहीं पे कर लेते हैं। देखिए सिंपल सी कैलकुलेशन है, थोड़ी सी चीज़ें ज़्यादा है इसलिए थोड़ा सा देखना पड़ेगा। कहते हैं कि देखिए होल्डिंग कंपनी का प्रॉफिट तो यहाँ पे आना ही आना है, ठीक है, रिजर्व एंड सरप्लस में होल्डिंग कंपनी का पूरे का पूरा प्रॉफिट आना है, ठीक है। फिर एडजस्टमेंट की बात करेंगे। सबसे पहले मुझे बताइए दीजिए कितना प्रॉफिट है। कहता है जनरल रिजर्व और पीएनएल मिला के four five thousand four hundred ninety nine, five thousand four hundred ninety nine. यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सर रिजर्व एंड सरप्लस की, ठीक है, उसकी कैलकुलेशन कर रहे हैं, ठीक है।
ये चीज़ आपके पास में ठीक है, ओके समझ आ गया। कहते हैं ये कैलकुलेशन है कुछ, अब इसमें एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, ये डायरेक्ट अमाउंट नहीं चला जाएगा, इसमें कुछ एडजस्टमेंट भी करनी पड़ेगी। और अभी अभी हमने जो रिजर्व की बात करी सर, कैपिटल रिजर्व कितना निकल के आया था कैपिटल रिजर्व आपके पास में, कैपिटल रिजर्व भी तो आएगा यहाँ पे थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी आया था ना, कितना था हमने दिखा भी दिया नोट्स में, थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी, वो भी आना ही आना है सर, बिल्कुल आना है थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी। अब बात करते हैं सर एडजस्टमेंट की, ठीक है, अब बात करते हैं एडजस्टमेंट की। ज़रा क्वेश्चन ओपन करिए, क्वेश्चन में कुछ चीज़ें थी जो प्रॉफिट एडजस्ट करना पड़े ऐसा था कुछ, तो वो चीज़ अब देखते हैं। देखिए सबसे पहले पॉइंट में ऐसा कोई प्रॉफिट एडजस्ट करना पड़े ऐसा नहीं था कुछ। इसके बाद डिविडेंड था, हाँ डिविडेंड में कुछ ऐसा था, कहता है कि सर गलती से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डाल दिया था अमाउंट कुछ, जो कि वहाँ पे नहीं जाना चाहिए था। वो कौन सा अमाउंट था सर, डिविडेंड का अमाउंट। और डिविडेंड के लिए कैलकुलेशन करी थी, कितना बन रहा था, थ्री सिक्सटी लाख, ठीक है। तो थ्री सिक्सटी यहाँ से हटाना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि आपने ऑलरेडी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट से में से माइनस कर दिया, क्योंकि प्री एक्विजिशन डिविडेंड था, इसकी सही एंट्री क्या थी, थ्री सिक्सटी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट से माइनस करना था, जहाँ पे हमने माइनस कर दिया आपके पास में, तो यहाँ से आपको जो है वहाँ पे माइनस करना था, यहाँ पे बेसिकली आपको नहीं लेना था। तो यहाँ पे आपके पास में क्या हो गया सर, यहाँ पे आपके पास में जो ऐड कर दिया एज अ प्रॉफिट, तो यहाँ पे रेक्टिफाई करना पड़ेगा, तो थ्री सिक्सटी को हम माइनस कर रहे हैं, ठीक है। एज एन प्रॉफिट आपने यहाँ पे ऐड कर दिया था, ये हटा दिया हमने सबसे पहले तो, ठीक है। तो प्री एक्विजिशन डिविडेंड का काम खत्म। दूसरा एक और पॉइंट था आपके पास में जो प्रॉफिट से रिलेटेड था, बोनस, तो चलो ठीक है बोनस की बाद में बात करते हैं। सबसे पहले ये रहा, इसमें भी प्रॉफिट छुपा हुआ है और आपके पास में पता ही सर इंटर आपके पास में ट्रांजेक्शन होते हैं तो उसका प्रॉफिट यहाँ पे लिया नहीं जाता बेसिकली, तो वो प्रॉफिट आपको रेक्टिफाई करना पड़ता है, प्रॉफिट हटाना पड़ता है। कितना प्रॉफिट छुपा हुआ था, कहता है कि सर पच्चीस परसेंट ऑन कॉस्ट। तो मैंने कहा था कि जिस पे भी प्रॉफिट निकालना है बस उसे क्या करना है सर, हंड्रेड लाख आपके पास में, हंड्रेड लैक्स इंटू आपको क्या करना है सर, बेसिकली यही आपको फॉर्मूला यूज़ करना है, पच्चीस percent divide by hundred plus पच्चीस परसेंट मतलब कि एक सौ पच्चीस परसेंट। आंसर निकाल दीजिए कितना आ रहा है, हंड्रेड इंटू पच्चीस डिवाइड बाई एक सौ पच्चीस, प्रॉफिट आ जाएगा सर बीस लाख रुपए, ट्वेंटी लाख रुपीज़, ठीक है। जो हिडन प्रॉफिट है जो आपको नहीं लेना था, ठीक है, ये आपके पास में हिडन प्रॉफिट जो नहीं लेना था हटा दो सर, बीस लाख। क्या ये चीज़ क्लियर है आपके पास में? बिल्कुल क्लियर है। इसके बाद सर बोनस की बात करते हैं। सर बोनस भी आपको मिला है, बोनस मिला है तो सीधी सी बात है एक तरीके से रिजर्व आपके पास में इंक्रीज हो गया। आप होल्डिंग कंपनी है, सिक्सटी परसेंट आपको बोनस मिला है सर, बिल्कुल मिला है। बोनस की कैलकुलेशन क्या थी हमने करी थी ना आपके पास में, बोनस की कैलकुलेशन यहाँ पे दिखानी पड़ेगी बेसिकली, हमने करी थी ना, बोनस कितना आ रहा था, ये रहा। बोनस कहता है कि सर वन एटी शेयर्स आपके पास में, वन एटी लाख शेयर्स है, अमाउंट में कन्वर्ट करना है, अच्छा बोनस तो आपके पास में पोस्ट में ही हुआ था ना, एक मिनट, तो उसका तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा ये आपके पास में फर्स्ट जन 2000, अच्छा बोनस की तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो फिर आपके पास में तो काम हो गया आपके पास में, ठीक है। आपके पास में ये काम कंप्लीट हो गया, कहाँ गया कैलकुलेशन हमारा, काम कंप्लीट हो गया। बस अब एक चीज़ आपके पास में काम खत्म हो जाएगा सर। कौन सी चीज़ आपके पास में, जो चीज़ आपने यहाँ पे कंसिडर नहीं कर पाए, जो मैंने कहा था सर कि आपको पता है सर प्री प्रॉफिट यहाँ पे कंसिडर हो जाता है सिक्सटी परसेंट, ठीक है, लेकिन सर पोस्ट प्रॉफिट सिक्सटी परसेंट यहाँ पे कंसिडर नहीं हुआ। देखिए माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो है वो प्री और पोस्ट दोनों लेता है। प्री प्रॉफिट यहाँ पे फोर्टी परसेंट ले लिया, प्री प्रॉफिट यहाँ पे सिक्सटी परसेंट, मतलब कि प्री प्रॉफिट एकदम से ख़त्म सर बिल्कुल। पोस्ट प्रॉफिट फोर्टी परसेंट यहाँ पे कंसिडर हुआ, लेकिन पोस्ट प्रॉफिट अभी भी सिक्सटी परसेंट बाकी है, वो कहता है यहाँ पे कंसिडर नहीं हुआ, वो कहाँ पे जाता है सर, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में। ये मैंने इलस्ट्रेशन पार्ट में डिटेल में पढ़ाया था, ठीक है, तो वो चीज़ आपके पास में यहाँ पे आ जाएगी। तो कहते हैं पोस्ट प्रॉफिट का, जैसे कि वापस यहाँ पे लिखवा दूँ जो मैंने इलस्ट्रेशन पार्ट में लिखवाया था सर, प्री प्रॉफिट का दो पार्ट होता है, ठीक है, जो भी आंसर आता है प्री प्रॉफिट का दो पार्ट आपके हिस्सेदारी होती है। कहते हैं होल्डिंग कंपनी और आपके पास में सब्सिडी कंपनी ले जाती है। कहते हैं होल्डिंग कंपनी और सब्सिडरी कंपनी ले जाती है, होल्डिंग कंपनी और सब्सिडरी कंपनी। कहते हैं सब्सिडरी कंपनी के माइनॉरिटी इंटरेस्ट में ये अमाउंट चला जाता है कुछ हिस्से इनके हिस्सेदारी के हिसाब से, और होल्डिंग कंपनी अपने कॉस्ट ऑफ कैपिटल में ले जाती है, सॉरी कॉस्ट ऑफ कंट्रोल में, कॉस्ट ऑफ कंट्रोल में बेसिकली ये चीज़ यहाँ पे ले जाती है। सेम वे कहता है कि सर पोस्ट जो प्रॉफिट होता है ना उसमें भी बिल्कुल इसी तरीके से होता है, लेकिन थोड़ा सा चेंज है। कहता है कहता है कि सर पोस्ट प्रॉफिट जो है वो भी सब्सिडरी ले जाती है, लेकिन कहता है सब्सिडरी माइनॉरिटी इंटरेस्ट में ले जाती है, लेकिन जो पोस्ट प्रॉफिट का बाकी का होल्डिंग का परसेंटेज होता है, ठीक है, होल्डिंग का परसेंटेज बेसिकली होल्डिंग परसेंटेज वो कोई नहीं ले जाता। क्यों? क्योंकि कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो कहता है कि सर हम तो सिर्फ और सिर्फ प्री प्रॉफिट लेते और माइनॉरिटी ने अपना हिस्सेदारी ले लिया, ठीक है, पोस्ट में, तो होल्डिंग का जो परसेंटेज है वो रह गया। तो कहते हैं कि जो रह गया वो बैलेंस शीट में जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो कहता है आपके पास में जो ट्वेल्व हंड्रेड लाख आपके पास में है पोस्ट प्रॉफिट, इसका होल्डिंग का हिस्सेदारी कितना है, होल्डिंग का हिस्सेदारी कितना था, सिक्सटी परसेंट। तो कहता है इसका सिक्सटी परसेंट करिए, जो भी आंसर आ रहा है वो यहाँ पे आपके पास में ऐड होगा, ठीक है, वो यहाँ पे आ जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। तो एक एक करके यहाँ पे चीज़ें लिख लेते हैं। सबसे पहले तो ये होल्डिंग का प्रॉफिट है, ठीक है, होल्डिंग आपके पास में होल्डिंग्स जनरल रिजर्व एंड आपके पास में पी एन एल है, ठीक है, जनरल रिजर्व एंड पीएनएल, साथ में नाम लिख लेते हैं, आपके पास में क्लियर हो जाएगा। इसके बाद 360 क्या था, 360 आपके पास में डिविडेंड का अमाउंट था जो आपने गलत ले रखा था, इसलिए यहाँ पे एंट्री करनी पड़ी डिविडेंड। सर 20 क्या था सर, अनरिलीज प्रॉफिट आप कह सकते हैं, ठीक है, अनरियलाइज प्रॉफिट जो आपने नहीं करना था, इंटर ट्रांजेक्शन था इसलिए। और 720 क्या था सर, आपके पास में 60 परसेंट ऑफ पोस्ट प्रॉफिट, सारी चीज़ें हमने लिख ली, ठीक है। आपके पास में पोस्ट प्रॉफिट, क्या ये चीज़ क्लियर है? सीधा टोटल लगा दीजिए आपके पास में 5499 प्लस करेंगे 1320, माइनस करेंगे 360, माइनस करेंगे 20 और ऐड करेंगे 720 आपके पास में, ठीक है। तो इतनी सी चीज़ आपके पास में आ जाती है। बस ये जो टोटल आए आपके पास में सॉल्यूशन में डाल देंगे, ठीक है। जल्दी से यहाँ पे आपके पास में देखें अगर सॉल्यूशन, तो कहते हैं कि सॉल्यूशन के अंदर रिजर्व एंड सरप्लस कितने का दिख रहा है, वही अमाउंट का दिख रहा है 7159। लीजिए 7159, क्लियर है। ये आपके पास में यहाँ पे वही अमाउंट आ जाएगा 7159, ठीक है। रिजर्व एंड सरप्लस में थोड़ी बहुत चीज़ें थी जो आपको ध्यान में रखनी थी और कुछ नहीं। इसके बाद यहाँ पे आ जाइए, कहता है ट्रेड पेबल। ट्रेड पेबल में एक चीज़ थी बस, उसके अलावा तो कुछ नहीं है। ट्रेड पेबल में सबसे पहले तो दोनों का टोटल लगा लो, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ तो आनी आनी है आपके पास में। तो वर्किंग नोट इनकी अगर देखें आपके पास में, तो ट्रेड पेबल सबसे पहले तो दो चीज़ें आनी ही आनी है, सबसे पहले वो चीज़ लिखेंगे, ठीक है जी। तो कहते हैं कि आपके पास में इनके वर्किंग नोट के हिसाब से यहाँ पे लिखा है, तो वर्किंग नोट पहले ओपन कर लेता हूँ। देखिए दोनों चीज़ आनी आनी है, मैंने पहले ही बताया। कहता है कि सर आपके पास में ये कहता है क्रेडिटर और ये दोनों चीज़ डिफरेंट डिफरेंट तरीके से दिखाना चाहते हैं, तो वो ऐसे दिखा दीजिए। कहता है कि सर क्रेडिटर आपका इतना है और ये अमाउंट लिख दिया, क्लियर है। बिल्स पेएबल में थोड़े सा चेंजेस था, जैसे कि मैंने आपको समझाया था सर 45 का आपके पास में म्यूचुअल ट्रांजेक्शन या फिर इंटर ट्रांजेक्शन था जो हटाना है। कहते हैं 372 और 160 आपके पास में आना ही आना है, ठीक है। 372 160 आना ही आना है, टोटल आपके पास में 532। कहते हैं इसमें से 45 आपके पास में जो म्यूचुअल ट्रांजेक्शन आपके पास में यहाँ पे लिखा था मैंने, यहाँ पे आपके पास में ये रहा 45, जो कि मैंने आपको कहा था कि सर ट्रेड पेएबल में से भी तो हटाना है, और आपके पास में एक और चीज़ सर रिसीवेबल बेस भी आपको हटाना पड़ेगा, रिसीवेबल, रिसीवेबल भी आएगा तब मैं वापस से कहूँगा कि 45 हटाना पड़ेगा, तो वहाँ पे भी हटाने को आएगा, ठीक है। तो वहाँ पे भी आपको क्या करना पड़ेगा सर, 45 हटाना पड़ेगा बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है इसका सॉल्यूशन करेंगे, आपके पास में 2802 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एंट्री कर देंगे सर आपके पास में 2802 ट्रेड पेबल, ठीक है। लीजिए रिसीवेबल में भी याद रखना है 45 लेस करना है आपके पास में, ठीक है। इसके बाद आपके पास में क्या अमाउंट आता है, पेबल खत्म। शॉर्ट टर्म प्रोविजन है, शॉर्ट टर्म प्रोविजन में भी नोट में देख लेना, अगर कोई चेंजेस नहीं है तो टोटल यहाँ पे लगा देना है और कुछ नहीं। Short term provision note number four एक बार देख लेता हूँ। नोट नंबर फोर में कोई भी हमने चेंजेस करे टैक्सेशन में तो हमारे ख्याल से कोई भी चेंजेस नहीं हुए।
और जिसमें कोई भी चेंजेस नहीं करे क्या करेंगे सर, इसका टोटल ही लगा देना है। तो यहाँ पे जो प्रोविजन में हमने कोई चेंजेस नहीं करे तो इसका सिंपली टोटल करिए eight fifty five plus three ninety four और टोटल ही यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। जिसमें कोई चेंजेस नहीं करे उसका टोटल ही आ जाएगा बेसिकली। इसके बाद अदर करंट लाइबिलिटी जो कि कहता है डिविडेंड पेएबल आपके पास में एच लिमिटेड का, होल्डिंग का यहाँ पे कुछ हमने करा ही नहीं है, जो करा था वो सब्सिडी का था, लेकिन सब्सिडी का यहाँ पे कुछ है नहीं, तो यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड आ जाएगा, काम खत्म। तो इसका टोटल लगा देंगे, आपके पास में टोटल आ जाएगा। अब बाकी बचता है असेट साइड। असेट साइड देख लेते हैं सर, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में कुछ चेंजेस करे थे, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में हमने कोई चेंजेस नहीं करे। यहाँ पे इस बार तो डेप्रिसिएशन वगैरह भी कुछ गिवन नहीं था आपके पास में, नॉर्मली क्वेश्चन में डेप्रिसिएशन वगैरह गिवन रहता है बेसिकली, ठीक है। तो इस बार वो भी नहीं था, तो कोई है ही नहीं, तो सीधी सी बात है चेंजेस नहीं हुआ तो टोटल करके आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। टोटल करके यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देंगे। इसके बाद non current investment already consider हो जाता है सर, कहाँ पे आपके पास में कॉस्ट ऑफ कंट्रोल में, ठीक है। जो कंसिडर हो जाता है वो अलग से कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में नहीं आता, ये भी मैंने पढ़ाया था इलस्ट्रेशन पार्ट में, ठीक है सर। इसके बाद क्या था इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में अभी हमने कोई चेंजेस करा, आंसर इज यस. इसमें कुछ यहाँ पे ट्रांजेक्शन थे आपको याद हो तो, इंटर ट्रांजेक्शन अभी अभी हमने कहा, ठीक है, जो ट्वेंटी आपके पास में लाख का प्रॉफिट आ रहा था ना, वही चीज़ आपके पास में ये रहा। कहता है पच्चीस परसेंट इन्वेंट्री के अंदर हिडन प्रॉफिट, अनरिलीज प्रॉफिट छुपा हुआ है, और हमने ये निकाला था twenty percent, sorry twenty lakh rupees आ रहा था। कैलकुलेशन अभी अभी मैंने नोट्स बुक करवाई आपके पास में, ये रही ट्वेंटी लाख आपके पास में अनरिलीज, तो हटाना पड़ेगा बेसिकली, सीधी सी बात है इन्वेंट्री में से वो चीज़ हटानी पड़ेगी। तो इन्वेंट्री का टोटल बेशक कर दीजिए, टोटल कितना आ रहा है देखिए, three nine forty nine, three thousand nine hundred forty nine plus one thousand nine hundred fifty six, ये तो आपके पास में आना ही आना है, कोई दिक्कत नहीं। बस बीस लाख का जो प्रॉफिट है वो हटा देना, ठीक है। बीस लाख माइनस करोगे आपके पास में आंसर आ जाएगा, काम खत्म। इसके बाद ट्रेड रिसीवेबल ऑब्वियसली आपके पास में इसमें भी चेंजेस होंगे, तो कहते हैं सबसे पहले तो टोटल लिखना ही लिखना है, फिर एडजस्टमेंट करना। तो टोटल सबसे पहले two nine sixty plus one thousand five hundred sixty two, तो यही आना था, लेकिन बस एक दिक्कत हो गई। क्या दिक्कत हो गई सर, आपके पास में ये जो फोर्टी फाइव लाख रुपीज़ की एडजस्टमेंट थी वही ठीक करनी थी। तो कहते हैं फोर्टी फाइव दोनों में से माइनस कर दो, ट्रेड पेबल में से तो कर दिया, रिसीवेबल में से भी माइनस कर दो आपके पास में, तो ये आंसर आ जाएगा। फोर्टी फाइव माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा। इसके बाद क्या है sir, cash and cash equivalent, इसमें हमने कोई चेंजेस नहीं करा, तो इसका ही टोटल कर दो, fourteen hundred ninety plus two hundred four, इसका टोटल करेंगे, वही चीज़ आपके पास में यहाँ पे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के नाम पे आ जाएंगे। इसके बाद कहता है शॉर्ट टर्म लोन, लोन में भी हमने कोई चेंजेस करा ही नहीं है, ना ही इससे रिलेटेड कोई एडजस्टमेंट थी, तो कहता है टोटल कर दो, यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं, फाइव ट्वेंटी आ जाएगा आपके पास में और ये क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। तो टोटल करेंगे इसका, तो यहाँ पे आपके पास में आंसर मैच हो जाएगा।
सिंपल सा इलस्ट्रेशन था, बस यहाँ पे काफ़ी सारी एडजस्टमेंट कवर हो जाती है, तो क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके पास में, ठीक है। तो क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है, बाकी इसमें कोई दिक्कत वाली बात मुझे यहाँ पे नहीं लग रही है, सिंपल सी बात थी यहाँ पे बेसिकली, ठीक है। तो सिंपल सिंपल से क्वेश्चन थे, सिंपल सिंपल से यहाँ पे पॉइंट्स थे, बस थोड़ी सी ध्यान में रखने वाली बात है बोनस में ये सटीक रहना कि अगर कोई एंट्री हो चुकी है तो इसकी फैक्ट से आपके पास में एडजस्टमेंट रहती है कि पोस्ट में से आपको जो है क्या करना है सर, एंट्री आपको कर देनी है। बोनस के लिए एकदम फिक्स रहता है कि सर अगर आपने एडजस्टमेंट कर दिए, एंट्री कर दी है, तो इसका फिक्स ही रहता है कि पोस्ट में आपको सिंपली ऐड कर देना है और प्री में आपको लेस कर देना है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है आपके पास में। और आप अपने लेक्चर में तो बेसिकली पढ़े होंगे, बेसिकली मैंने तो यहाँ पे सिंपली क्वेश्चन सॉल्व करवाए, कॉन्सेप्ट आपके पास में मान के चले जाते हैं कि आप वो पढ़ के आते हैं, ठीक है। तो पूरे का पूरा AS21 यहाँ पे क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अब देखते हैं कि कौन सा नेक्स्ट पढ़ाना है। वैसे टेलीग्राम पे मैंने आपको पूछा था, आपने वोट कर दिया होगा, जिसके जिसके चैप्टर जो भी नेम पे ज़्यादा वोटिंग होगी वो हम स्टार्ट कर देंगे। बेसिकली टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ, टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से हमारे साथ जुड़ जाइए।